Hello friends, Roopam khana khazana में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो आज मैं आप सभी के लिए बहुत ही मज़ेदार रेसिपी लेकर आई हूँ। आज की इस वीडियो में मैं बनाने वाली हूँ कटहल की एकदम शानदार सब्ज़ी। इसे बनाना बेहद ही आसान है और इससे पहले भी मैंने आप सभी के साथ कटहल की एक अमेजिंग रेसिपी शेयर कर रखी है। आप उसे भी एक बार वॉच ज़रूर कीजिएगा। पर ये वाली रेसिपी उससे डिफरेंट है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। तो बस वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। तो बिना किसी देरी के आज की शानदार रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो इस अमेजिंग सी रेसिपी को बनाने के लिए जो हमें सबसे पहले इंग्रेडिएंट चाहिए वो है कटहल, जिसे जैकफ्रूट भी कहा जाता है। तो मैंने यहाँ पर 500 ग्राम के करीब कटहल लिया है। आप इसकी क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसे मैंने पहले से ही बॉईल करके रखा था और जैसा कि आप सब देख सकते हैं ये पूरी तरीके से सॉफ्ट हो चुका है, यानी अच्छे से बॉईल हो चुका है। तो चलिए अब सेकेंड स्टेप को देखते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक बोल के करीब राइस का पेस्ट लिया है, यानी कि मैंने कच्चे चावल को ब्लेंड करके ये पेस्ट तैयार किया है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। अब इसी मैं ऐड कर रही हूँ लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट। इस कटहल की रेसिपी को मैं कुछ डिफरेंट तरीके से बना रही हूँ, जिस वजह से इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़िया आएगा। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ स्वाद अनुसार नमक, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच गरम मसाला। बस इस पेस्ट में हमें इतने ही इंग्रेडिएंट्स ऐड करने हैं। अब इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए, यहाँ पर पेस्ट पूरी तरीके से तैयार है, बिल्कुल परफेक्ट पेस्ट है, कंसिस्टेंसी भी एकदम परफेक्ट है। बस अब हम इसमें एक एक करके बॉइल्ड जैकफ्रूट ऐड कर देंगे, यानी कटहल को डालेंगे और इस पेस्ट से इसे अच्छे से कोट कर देंगे। अब हमें इस कटहल को करना है फ्राई। तो मैंने यहाँ पर पहले से ही एक कढ़ाई में मस्टर्ड ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया था। आप किसी भी कुकिंग ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। ये अच्छे से गर्म हो चुका है तो इस टाइम पर मैं फ्लेम को कर दूँगी मीडियम और इसमें एक एक करके कटहल को ऐड करते चलूँगी। वैसे हम चाहते तो कटहल को ऐसे भी फ्राई कर सकते थे, पर चावल की कोटिंग करने से ये कटहल क्रिस्पी बनेंगे और बाद में जब हम इसकी सब्ज़ी बनाएंगे तो उसमें भी ये खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। अब हमें इसे ऐसे ही मीडियम टू हाई फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए फ्राई कर लेना है। ज़्यादा नहीं करेंगे, बस इसका कलर चेंज होने तक इसे फ्राई करेंगे क्योंकि कटहल ऑलरेडी बॉयल्ड है। जैसा कि आप सब देख सकते हैं कटहल अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, इनका कलर भी काफ़ी हद तक चेंज हो गया है। तो बस इस टाइम पर मैं फ्लेम को कर दूंगी ऑफ और इन्हें ट्रांसफ़र कर लूँगी एक प्लेट में। तो ये देखिए यहाँ पर हमारे सुपर क्रिस्पी कटहल के पकौड़े तैयार हैं। इसे आप चाय के साथ या फिर टमाटो सॉस, किसी भी सॉस के साथ एंजॉय कर सकते हैं। पर अभी हम इसकी सब्ज़ी बना रहे हैं तो चलिए उस स्टेप को भी देख लेते हैं। तो अभी जिस ऑयल में मैंने कटहल को फ्राई किया था उसी में मैं ऐड कर रही हूँ तीन सूखी लाल मिर्च, दो तेज़ पत्ता, आधा चम्मच जीरा और दो पिंच हींग। इसे हम चटकने देंगे। फिर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ प्याज का पेस्ट। इस पेस्ट को बनाने के लिए मैंने तीन प्याज का यूज़ किया है। इसे एक से दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पर मैंने फ्लेम हाई रखा है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आप सभी के लिए ऐसी अमेजिंग रेसिपीज़ लाती रहूँगी।
सो, प्याज को एक से दो मिनट पकाने के बाद अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच लहसुन अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर हमें इसमें ऐड करना है टमाटो प्यूरी। तो मैंने इस टमाटो प्यूरी को बनाने के लिए दो टमाटर का यूज़ किया है। अब इसे भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और इसे लगभग तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से भूनना है, क्योंकि जितने अच्छे से ये तीनों चीज़ें भुनेंगी उतनी ही शानदार आपकी सब्ज़ी बनेगी। पहले आपको इसे दो से तीन मिनट के लिए पका लेना है, उसके बाद इसमें ऐड करने हैं मसाले। तो सबसे पहले मैं डाल रही हूँ स्वाद अनुसार नमक, फिर एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इन मसालों की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और इन मसालों को फिर से दो से तीन मिनट के लिए भून लेना है। तो ये देखिए मसाले अच्छे से भुन चुके हैं, इन्होंने तेल छोड़ना भी स्टार्ट कर दिया है। तो बस इसी टाइम पर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ पानी। मैं यहाँ पर एक गिलास पानी का यूज़ कर रही हूँ। आपको जितनी ग्रेवी रखनी है आप उसके अकॉर्डिंग पानी इसमें ऐड कर सकते हैं। अब लास्ट में मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच होममेड गरम मसाला। इसे आप ज़रूर ऐड कीजिएगा क्योंकि इसके बिना टेस्ट नहीं आएगा। इसे भी एक बार मिक्स कर लेंगे और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ फ्राइड कटहल जो हमने पहले से ही तैयार करके रखे थे। फ्लेम को हम हाई कर देंगे और इसे एक बार मिक्स करके पकने देंगे तीन से चार मिनट के लिए, जब तक इसमें अच्छा खासा बॉयल ना आ जाए। तो ये देखिए कटहल यहाँ पर अच्छे से तैयार हो चुका है, इसकी खुशबू बहुत ही लाजवाब आ रही है। इसे मैं गार्निश कर देती हूँ कोरिएंडर लीव्स के साथ और हमारी यहाँ पर कटहल की शानदार सब्ज़ी तैयार है। तो चलिए मैं आपको इसे सर्व करके दिखाती हूँ। तो रेडी है आज की हमारी सुपर टेस्टी सुपर अमेजिंग कटहल की सब्ज़ी। पर अभी ये अधूरी है तो इसके ऊपर से मैं लगा रही हूँ घी और लाल मिर्च का स्पेशल तड़का। मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। देखिए इसे बनाना तो आसान है ही, पर इसका टेस्ट इतना लाजवाब है, इतना शानदार है कि बस आप दूसरी सब्ज़ी खाना ही भूल जाएंगे। बच्चे हो या बड़े, जिसको कटहल खाना पसंद नहीं है, सबकी ये सब्ज़ी फेवरेट हो जाएगी। I hope मेरी आज की रेसिपी आप सभी को पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिएगा। फिर से मिलेंगे ऐसी एक और शानदार रेसिपी के साथ। और आपने मेरी वीडियो का एंड तक देखा उसके लिए दिल से धन्यवाद। Thanks for watching. Bye bye.